जैसे जैसे सावन का महिना बितता जा रहा है कावरियों की ओपर्तियासित भीर देवगर के बाबा मंदिर में वैसे वैसे बढ़ता ही जा रहा है जी हाँ आज सावन मा की दूसरी संबारी है दूसरी संबारी को लेकर देवगर के बाबा पैतनाध हमें लागतार कावरियों की जो आपको देगवर के बाबा मंदिर में देखने को मिल रही है भीड इस कदर बढ़ी है कि जो खतार है देगवर के बाबा मंदिर परिसर से 8 किलो मिटर की दूरी पर पहुंची है क्योंकि भीर बढ़ जाने के कारण मंदिर का पट है वह अहले सुभा साड़े तीन बजे ही खोल दिया गया काचा जब से सरकारी पूजा की गई फिर आमसर धालवों के लिए चार बजे मंदिर का पट खोला गया और सुभा चार बजे से ही लगातार जो कावरिया है वह जिलाविसे करने के लिए पहुंच रहे हैं कि आज स्वंवारी और स्वंवारित के दिन सावर्मा में इसका महत और भी खास हो जाता है आज सरवार सिद्धी योग भी है और भरन चत्र का भी योग बन रहा है कई कावरिया है दूर दरा से सीधे हम उनसे बात करते हैं कि आखिर उन्होंने जलार्पन किया कैसे जलार्पन कावर जिलाव कि इस जोतिर लिंग को मनोकामना लिंग भी कहा जाता है क्योंकि आप सच्चे मन से इस मंधिर में पुजारनाकर अपनी मनुकामनाएं मांगेंगे तो वह मनुकामनाएं जरूर पूर्ण होगी अगर हम वेवस्थाओं की बात करें तो चाहे बाबा मंधिर परिसर हो Цाहे रूठ प्रवावाव मंदीर का ठीक सामने की तस्वीर है दो पुलिस कर्मी बैठे हुए लगातार वो एनाउंसिंग कर रहे हैं भीड को कंट्रोल करने के लिए उनके द्वारा लगातार एनाउंस किया जा रहा है आप नीचे की तस्वीर देखें जो यह पारवती मंदीर का द्वार है पारवती मंदीर में जो कतार बद्ध होकर वो गरवरी में नहीं जा सकते हैं वो ड्रम रखा गया उनके लिए वो ड्रम में आप जलार्पन कर सकते हैं और वो ड्रम जब भर जाता है तो जो बावा मंदीर के यहां पर कर्मी है उनके द्वारा वो जल पारवती मंदीर पर आर्पन किया जाता है क्योंकि आज सोमार है सोमार में भीड काफी संख्या में बढ़ी हो यह अनुमान जताय जा रहा है कि आज दो से तीन लाख की संख्या में कावरिया बावा मंदिर पर बंध होने तक पूजा आराधना करने वाले हैं देवगर से प्रमजीत कुमार लोकल 18 दो सुनने के ले तयारे नहीं है लोक है तो आइन में को में नहीं चुछा नहीं है देखिये